Hello friends, welcome to A twenty four knowledge a official YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे CSIR Central Institute of Mining and Fuel Research Dhanbad की न्यू रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन के बारे में। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर जो ये नोटिफिकेशन इनवाइट की गई है जो कि आपके यहाँ पर project assistant and project associate post पर रहेगी। तो फ्रेंड्स, इससे रिलेटेड जानकारी आपको मिल जाएगी jobrasta डॉट कॉम पर। वहाँ पर जाकर आप इसकी डिटेल को चेक कर सकते हैं। अगर आप एलिजिबल हैं, अप्लाई करना चाहते हैं, अप्लाई कर सकते हैं। तो सबसे पहले फ्रेंड्स, जो ये एंगेजमेंट है आपके वेरियस पोस्ट के लिए, ये आपका कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पर रहेगा और इसके लिए आप अप्लाई कर सकते हैं ऑफलाइन। सबसे पहले है प्रोजेक्ट असिस्टेंट की वैकेंसी, जिसमें टोटल चार पोस्ट है, जिसमें आपकी जो स्टीपेंड है वो बीस हज़ार रुपये आपको मंथली मिलेगा। यहाँ पर देखिए तीन पोस्ट जिसके लिए है उसमें आपका बैचलर ऑफ साइंस विद या और ऑनर्स इन केमिस्ट्री आपके पास होना चाहिए। एक पोस्ट जिसके लिए है उसमें फ्रेंड्स बैचलर ऑफ साइंस या तो आपके पास जूलॉजी में हो या बैचलर ऑफ साइंस ऑनर्स आपके पास जूलॉजी में होना चाहिए। प्रोजेक्ट एसोसिएट की बात करें तो चौदह पोस्ट यहाँ पर रहेंगी। स्टीपेंड आपको पच्चीस हज़ार रुपये पर मंथ मिलेगा। पर अगर आप यहाँ पर गेट, नेट या C S I R, U G C या उसके इक्विवेलेंट कोई एग्जाम क्वालिफाइड कैंडिडेट हैं तो आपको इकतीस हज़ार रुपये पर मंथ सैलरी यहाँ पर मिलेगी। इसमें फ्रेंड्स सबसे पहले बात करते हैं वैकेंसी डिटेल की। तो आठ पोस्ट जहां पर है फ्रेंड्स, इसमें पोस्ट ग्रेजुएट मास्टर डिग्री आपके पास केमिस्ट्री या फिर अप्लाइड केमिस्ट्री में होनी चाहिए। अगर आप बीई बीटेक पास आउट है केमिकल इंजीनियरिंग में तो इसके लिए चार पोस्ट है, बीई IT के लिए एक पोस्ट है और post graduate master degree in environmental science में दो पोस्ट आपकी रहेंगी। साथ में फ्रेंड्स आपको यहाँ पर प्रोजेक्ट्स के नेम भी दिए गए हैं कि किस प्रोजेक्ट में आपके यहाँ पर जॉब लगने वाली है, उसकी डिटेल आप यहाँ पर देख सकते हैं। इंटरव्यू की जो जगह है वो फ्रेंड्स आपके यहाँ पर इस एड्रेस पर जो कि धनबाद झारखंड में है, यहाँ पर कंडक्ट किया जाएगा और आपको जो डेट ऑफ इंटरव्यू है वो आपको मेल के जरिए बताया जाएगा। तो फॉर्म में आपको मेल आईडी और मोबाइल नंबर बिल्कुल सही सही फिल करने होंगे। अब जो ये फॉर्म है जब आप सेंड करेंगे जिस लिफाफे के ऊपर, उस पर आपको विज्ञापन संख्या, आपके संबंधित विषय और आपका जो पद का नाम है उस पर आपको लिखना होगा और इसके बाद इस दिए गए एड्रेस पर आपको सेंड कर देना है। और ये आपकी लास्ट डेट है ग्यारह दिसंबर दो हज़ार बीस शाम पाँच बजे तक ये आपका जो फॉर्म है ये आपका पहुंच जाना चाहिए। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपको डिटेल दी गई है, अभ्यर्थी को साक्षात्कार मतलब इंटरव्यू के समय जो भी मूल शैक्षणिक प्रमाण पत्र हैं वो आपको शो करने होंगे। साथ में आपको सेंड तो करने ही है, बाद में आपको जब बुलाया जाएगा तो उसमें आपको ओरिजिनल भी शो करने होंगे। इसमें फ्रेंड्स जो एज लिमिट है वो आपकी पचास साल रहेगी अगर यहाँ पर प्रोजेक्ट एसोसिएट असिस्टेंट की बात करें, और अगर एसोसिएट की बात करें तो पैंतीस साल आपकी अपर एज रहेगी जो कि लास्ट डेट पर आपकी काउंट होने वाली है। इसमें फ्रेंड्स आपको यहाँ पर बताया गया है कि जो भी यहाँ पर उम्मीदवार हैं, जो भी यहाँ पर इंटरेस्टेड कैंडिडेट हैं, वो अपने जो डॉक्यूमेंट्स हैं वो आप यहाँ पर इसमें अटैच करेंगे और इसको पोस्ट के द्वारा सेंड आपको करना होगा। दिए गया एड्रेस आपको दिया गया है, लास्ट डेट आपको दी गई है, आपको ये सेंड करना है ओनली पोस्ट के थ्रू। तो आप सिंपल पोस्ट के थ्रू इसको सेंड कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर क्या क्या डॉक्यूमेंट्स आपको सेंड करने हैं, तो सबसे पहले टेंथ की मार्कशीट या सर्टिफिकेट डेट ऑफ बर्थ के प्रूफ में, आपका टेन प्लस टू सर्टिफिकेट, आपकी बीएससी या डिप्लोमा, एमएससी, बीई, बीटेक, जो भी आपकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन है उससे रिलेटेड डॉक्यूमेंट आपको सेंड करने होंगे। आपका कास्ट सर्टिफिकेट, ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट ये आपको सेंड करना होगा और बाद में ये आप ओरिजिनल भी शो करेंगे। इसमें फ्रेंड्स यहाँ पर जो आपकी नियुक्ति है ये फ्रेंड्स यहाँ पर आपके कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पर है और इसकी जानकारी आपको इस सेक्शन में देखने को मिल जाती है। इसके बाद फ्रेंड्स नीचे आपको आना है, नीचे आपको मिलेगा ये एप्लीकेशन फॉर्म जो कि आपको सेंड करना है, फिल करना है। आपका यहाँ पर आपकी फ़ोटो आपको लगानी है, एडवर्टाइजमेंट नंबर या नोटिफिकेशन नंबर आपको यहाँ देखने को मिल जाता है। आप किस पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं, कैंडिडेट का नाम क्या है, फादर नेम क्या है, डीओबी, जेंडर, कैटेगरी, एड्रेस आपको लिखना है आपका। और यहाँ पर फ्रेंड्स आपका अभ्यर्थी का जो जिला है, राज्य है, पिन कोड है, वो सब आपको यहाँ पर मेंशन करना होगा। आपका Aadhaar card number, mail ID, mobile number, आपके जो डिग्री की डिटेल्स है जैसे tenth, twelfth, graduation, BE, BTech, MTech, PhD, जो भी आपने किया हुआ है उसकी डिटेल आपको यहाँ पर बोर्ड का नाम या university name, year of passing, subject name, total marks और मार्क्स इन परसेंटेज आपको यहाँ पर देने होंगे। तो आपको यहाँ पर बेसिक जानकारी फिल करनी है। अगर आप गेट, नेट या CSIR, UGC या कोई भी इक्विवेलेंट क्वालिफिकेशन है आपके पास तो आप उसकी जानकारी दे सकते हैं। अगर आप एक्सपीरियंस होल्डर हैं तो एक्सपीरियंस की ड्यूरेशन दे सकते हैं, नहीं है तो ब्लैंक छोड़ सकते हैं। अगर आपका कोई फैमिली मेंबर वर्किंग में है तो आप उसकी जानकारी देंगे। और यहाँ पर फ्रेंड्स आपने डॉक्यूमेंट्स इंक्लोज किए हैं नहीं किए हैं वो आपको बताना है। आपके सिग्नेचर आपको यहाँ पर करने हैं और यहाँ पर इसको एंक्लोज करना है आपके डॉक्यूमेंट्स और दिए गए एड्रेस पर आपको सेंड कर देना है। लास्ट डेट 11 दिसंबर 2020 रहेगी। अगर आप एलिजिबल हैं, अप्लाई करना चाहते हैं, अप्लाई कर सकते हैं और डिस्क्रिप्शन में जाकर डिटेल्स को चेक कर सकते हैं। तो jobrasta डॉट कॉम पर आपको सभी डिटेल अवेलेबल है। अगर आप एप्लीकेबल हैं, अप्लाई करना चाहें, अप्लाई कीजिए। आपको अगर वीडियो पसंद आया है तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर कीजिए और ऐसी ही जानकारी के लिए बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए हमारा YouTube channel. And last, thanks for watching.